Hello friends, welcome to Genius GK Star. Friends, आज के इस वीडियो में हम सुभाष चंद्र बोस की बायोग्राफी से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में हम कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यदि आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन बी, तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को। देखिए, सुभाष चंद्र बोस का जन्म तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को उड़ीसा के कटक शहर में हुआ था और उनके पिता का नाम है जानकीनाथ बोस और उनकी माता का नाम है प्रभावती दत्त बोस और उनके पिता जानकीनाथ बोस ये कटक शहर के मशहूर वकील थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस ने इंग्लैंड से कौन सी परीक्षा उत्तीर्ण की थी? राइट आंसर है option B, Indian civil service. देखिए, सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उन्नीस में कलकत्ता विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट किया था और ये इंग्लैंड चले गए थे और वहाँ उन्नीस सौ बीस में आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण की थी, जो कि चौथा रैंक हासिल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose के राजनीतिक गुरु कौन माने जाते हैं? राइट आंसर है option C, Chittaranjan Das. Next question, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह नारा किसने दिया था? राइट आंसर है ऑप्शन सी, सुभाष चंद्र बोस ने। देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए इन्होंने जापान के सहयोग से आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था और उनके द्वारा जय हिंद का नारा भारत का राष्ट्रीय नारा बन गया था और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा उनका था, जो उस समय अत्यधिक प्रचलन में आया था और भारतवासी उन्हें नेताजी के नाम से संबोधित करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose ने पाँच जुलाई उन्नीस सौ तैंतालीस को सिंगापुर टाउन हॉल में कौन सा नारा लगाया? राइट आंसर है ऑप्शन बी, दिल्ली चलो का नारा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने पाँच जुलाई उन्नीस सौ तैंतालीस को सिंगापुर के टाउन हॉल के सामने सुप्रीम कमांडर के रूप में सेना को संबोधित करते हुए दिल्ली चलो का नारा लगाया था और जापानी सेना के साथ मिलकर ब्रिटिश व कॉमनवेल्थ सेना से बर्मा सहित इम्फाल और कोहिमा में एक साथ जमकर मोर्चा लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की थी? राइट आंसर है ऑप्शन डी, उन्नीस सौ उनतालीस में। देखिए, तीन मई उन्नीस सौ उनतालीस को सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के अंदर ही फॉरवर्ड ब्लॉक के नाम से अपनी पार्टी की स्थापना की थी और कुछ दिन बाद सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस से निकाल दिया गया था और बाद में फॉरवर्ड ब्लॉक अपने आप में एक स्वतंत्र पार्टी बन गई थी और द्वितीय विश्व युद्ध के शुरू होने के पश्चात फॉरवर्ड ब्लॉक ने स्वतंत्रता संग्राम को अधिक तीव्र करने के लिए जन जागृत की अभियान शुरू किए थे। Next question, idea of nation पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? राइट आंसर है ऑप्शन बी सुभाष चंद्र बोस द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन सी कोलकाता में। देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा यह कोलकाता में स्थित है और इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा यह दिल्ली में है और छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा यह मुंबई में है और पुणे में एयरफोर्स का हवाई अड्डा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था? राइट आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। देखिए सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया था और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा यह नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था और जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। Next question, Netaji Subhash Chandra Bose Europe जाकर किस नेता से मिले थे? राइट आंसर है ऑप्शन बी हिटलर से। देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस जर्मनी बर्लिन गए थे और हिटलर से मिले थे और उनकी मदद किसने की थी? तो उनकी मदद की थी रिबेंट्रॉप ने और यहाँ इन्होंने मुक्ति सेना की स्थापना की थी जिसका हेडक्वार्टर ड्रेसडन बना था। Next question, Netaji Subhash Chandra Bose Congress के अध्यक्ष कब बने थे? राइट आंसर है ऑप्शन डी 1938 में। देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस 1938 में कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन गुजरात में, इसी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस को निर्विरोध अध्यक्ष चुना गया था। Next question, Netaji Subhash Chandra Bose Gandhi ji से कहाँ पर मिले थे? राइट आंसर है ऑप्शन ए मुंबई में। सुभाष चंद्र बोस की पहली मुलाकात गांधी जी से 20 जुलाई 1921 को हुई थी और गांधी जी की सलाह पर वे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के लिए काम करने लगे थे। Next question, Netaji Subhash Chandra Bose के द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन कौन सी हैं? राइट आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा लिखी गई पुस्तक हैं एन इंडियन पिलग्रिम और टर्नर स्वप्न और द इंडियन स्ट्रगल और एन इंडियन पिलग्रिम यह नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आत्मकथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन बी रविंद्रनाथ टैगोर। देखिए सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहते थे रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने सुभाष चंद्र बोस को देशभक्तों का देशभक्त कहा था? राइट आंसर है ऑप्शन ए, गांधी जी ने। देखिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को देशभक्तों का देशभक्त कहा था गांधी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस अपने सार्वजनिक जीवन में कुल कितनी बार कारावास गए थे? राइट आंसर है ऑप्शन सी, ग्यारह बार। देखिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अपने सार्वजनिक जीवन में कुल ग्यारह बार कारावास गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस की पत्नी का क्या नाम है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, एमिली सैंकल। देखिए, सुभाष चंद्र बोस के एक मित्र ने एमिली सैंकल नाम की एक ऑस्ट्रेलियन महिला से मुलाकात करा दी थी और सुभाष चंद्र बोस की ओर आकर्षित हुए और दोनों ने स्वाभाविक रूप से प्रेम हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस की वायुयान दुर्घटना में मृत्यु कब हुई थी? राइट आंसर है ऑप्शन बी, 18 अगस्त 1945 को। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की वायुयान घटना में मृत्यु हुई थी 18 अगस्त 1945 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose को मरणोपरांत भारत रत्न देने की घोषणा कब की गई थी? राइट आंसर है ऑप्शन सी, उन्नीस सौ बानवे में। लेकिन सुभाष चंद्र बोस को भारत रत्न दिया नहीं गया था, सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया था क्योंकि इनके मृत्यु के साक्ष्य यानी प्रमाण पत्र नहीं मिले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose की रहस्यमय गुमशुदगी की जांच किस आयोग ने की थी? राइट आंसर है ऑप्शन ए, मुखर्जी आयोग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose ने राष्ट्रपिता की उपाधि दी थी। राइट आंसर है ऑप्शन बी, महात्मा गांधी को। देखिए, 4 जून 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर रेडियो से एक संदेश प्रसारित करते हुए महात्मा गांधी को देश का पिता कहकर संबोधित किया था और इसके बाद 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने एक बार फिर से रेडियो सिंगापुर से एक संदेश प्रसारित करते हुए गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose ने कौन सा अखबार शुरू किया था? राइट आंसर है ऑप्शन बी, स्वराज। netaji subhash chandra bose ने स्वराज अखबार शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, netaji subhash chandra bose ने कौन सा समाचार पत्र का संपादन किया था?
राइट आंसर है ऑप्शन सी बांग्लार। और भारत में प्रथम समाचार पत्र निकालने का श्रेय जॉन अगस्टस हिक्की को मिला है। इन्होंने 1780 में द बंगाल गजट का प्रकाशन किया था। और इंडियन मिरर समाचार पत्र इसका संपादन किसने किया था? तो इसका संपादन 1861 में मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर ने कलकत्ता में किया था। सो फ्रेंड्स, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.